दोस्तों, आजकल के लाइफस्टाइल में सभी को हेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, चाहे बाल सफ़ेद होने की प्रॉब्लम हो, बालों के झड़ने की प्रॉब्लम हो या बालों की ग्रोथ नहीं हो रही हो, दो मुँहे बालों की भी प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा हो रही है। तो आज की वीडियो जो है बहुत ही अच्छी तरह से आपके बालों पर वर्क करेगा। और इसकी सबसे खास बात यह है कि इसको सभी एज के लोग यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल नेचुरल है, कोई भी केमिकल वाली चीज़ नहीं है इसमें। इसको बच्चे और बड़े दोनों ही यूज़ कर सकते हैं, किसी भी एज तक के लगा सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगी ज़रूर इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपने लेना है Alps Goodness का आमला रीठा एंड शिकाकाई पाउडर मैंने यहाँ पे लिया है। देखिए इस पाउडर से होगा क्या, एक ही पाउडर में आपको तीनों चीज़ मिल जाएगी, सबसे अच्छी बात, और नेचुरल है, बहुत ही अच्छे प्रोडक्ट्स हैं इनके। ये एयर टाइट पाउच में आते हैं, जिसको आप एयर टाइट करके दोबारा रख सकते हो, इस्तेमाल कर सकते हो। कोई भी पाउडर के आपके ख़राब होने का चांस नहीं रहता इसमें। और ये रिड्यूस करता है आपके हेयर लॉस को, हेयर graying को, बालों के सफ़ेद होने की प्रॉब्लम को जड़ से ख़त्म करता है, नरिश करता है हेयर फॉलिकल्स को, और साथ ही साथ आपके बालों में लस्टर देता है और शाइन देता है बहुत ही प्यारी सी। और ये 100% नेचुरल है, सबसे अच्छी बात इसकी मुझे यही लगी, केमिकल फ्री है, साथ ही साथ ये पेस्टिसाइड फ्री है और प्रिजर्वेटिव फ्री है। और ये सभी तरह के हेयर टेक्सचर पे आराम से इस्तेमाल किया जा सकता है। नेचुरल है तो कोई डरने की बात नहीं है, आप आराम से इसको बेझिझक आग बंद करके इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत ही नेचुरल प्रोडक्ट है इनके। तो आपने ये डालना है अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे मैंने एक से दो बड़े चम्मच डाल दिया है। दोस्तों जब भी आप इस रेमेडी को इस्तेमाल करोगे ना तो आपके बाल क्लीन होने चाहिए, ऑयली नहीं होने चाहिए। हेयर वॉश करने के बाद ही आप इसको इस्तेमाल कीजिएगा। अब आपने लेना है Beetroot पाउडर। तो यहाँ पे मैंने Alps Goodness का ही लिया है। ये हमारे बालों के फॉलिकल्स को नरिश करता है और जो प्रीमेच्योर हेयर रहते हैं उसको ये अच्छी तरह से ग्रोथ करता है और हेयर लॉस को भी ये ख़त्म करता है। ये 100% नेचुरल है, केमिकल फ्री है, पेस्टिसाइड फ्री है, प्रिजर्वेटिव फ्री है। दोस्तों इसको आप आराम से इस्तेमाल कर सकते हो और ये हर एक हेयर टाइप के लिए इजी टू यूज़ है। सभी हेयर टाइप के लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। तो आप इसको इस्तेमाल कीजिएगा, बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट आता है। तो ये अपनी क्वांटिटी के हिसाब से आपने डाल देना है। तो यहाँ पर मैंने एक से दो बड़े चम्मच ही डाला क्योंकि मुझे डार्क कलर चाहिए था। इसके साथ अगर आप लगाओगे ना तो डार्क एंड डार्क कलर आएगा। तो आपने ये डालना है। अब इसके बाद सिंपल एक चीज़ आपने डालनी है जो कि है आंवला जूस। देखिए आंवला पाउडर तो मैंने उसमें डाला ही है, आप चाहो तो आंवला जूस डाल लीजिए, नहीं तो चाय पत्ती का पानी डाल के या फिर सिंपल पानी डाल करके भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो, या कॉफ़ी का पानी भी डाल सकते हो। लाजवाब वे से ये वर्क करता है। इस जूस को आप पी भी सकते हो क्योंकि ये नेचुरल है। तो इस जूस, ये जो आंवला जूस है ना, अगर आंवला नहीं खाते हो तो आंवले का आप सेवन इस तरह से भी कर सकते हो जूस पी करके, या आंवले का मुरब्बा खा लीजिए। डेली लाइफ में आपने आंवला शामिल करना है अपनी डाइट में, तो जो इस्तेमाल कीजिए किया कीजिए। और साथ में ही कड़ी पत्ता, जो कि मैं हर एक वीडियो में आपको बताती हूँ ज़्यादातर।
तो ये विटामिन सी से भरपूर रहता है और ये आपके इम्यूनिटी सिस्टम को बेहतर बनाता है और इसमें शुगर ऐड नहीं रहता है तो आप इजीली इसको इस्तेमाल कर सकते हो अपने डेली लाइफ में। रोज़ाना एक चम्मच पिया कीजिए, सुबह खाली पेट बहुत ही अच्छी तरह से वर्क करता है। तो अब इसमें थोड़ा सा आपने ये जूस डाल देना है और अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। ध्यान रखिएगा धीरे धीरे ही जूस डालिएगा ताकि ये ज़्यादा रिंसी ना हो और आपका एक अच्छा सा थिक पेस्ट बन जाए। तो इसको मिक्स करने के बाद अपने क्लीन हेयर पे इसको लगाइएगा। हेयर रूट से लेकर जो बच जाए हेयर लेंथ में भी लगाइएगा। बहुत ही प्यारी शाइन आती है इससे। इसको लगाइए। 45 मिनट तक इसको अप्लाई करके रखिएगा अपने बालों पर। उसके बाद आपने नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है। शैम्पू आप नेक्स्ट डे कर सकते हो। तो इस तरह से आप इस्तेमाल कीजिए। आपने इसे हफ़्ते में एक से दो बार इस्तेमाल करना है। इस तरह से इस्तेमाल कीजिए, बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आपको देखने को मिलेगा। तो भर भर के इसको शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए विद बेल आइकन। चलिए मिलती हूँ आपसे न्यू अच्छी और इफेक्टिव वीडियो के साथ इसी तरह की। Till then take care and thanks so much guys for watching this video. Bye bye. Last लगी वीडियो ज़रूर देखिए। बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए।